तो बच्चों अब हम लोग पढ़ेंगे अपने सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक और ये है लेंस। तो तुम बोलोगे ये लेंस क्या बला है? तो लेंस तुमने देखा है या नहीं देखा है? अभी तुम सामने लेंस देख रहे हो, जैसे कि यहाँ तुम चश्मा देख रहे हो बच्चों, तो ये चश्मा भी क्या है? लेंस है। हो सकता है तुमने भी चश्मा पहन रखा हो, तो वह भी क्या है? लेंस है। यहाँ कैमरा से शूटिंग हो रहा है बच्चों, तो कैमरा में क्या लगा हुआ है? लेंस लगा हुआ है। तो लेंस से हम लोग आम जीवन में बहुत ज़्यादा परिचित हैं। हालांकि ये, ये जो चीज़ है ये नया सुनने में लगता है कि अरे क्या है लेंस, लेकिन तुम आम जीवन में इसका यूज़ भी कर रहे हो, उपयोग भी कर रहे हो। तो यहाँ पर अब हम लोग देखते हैं लेंस किसे कहते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे तो नहीं जाते हैं, लेकिन समझने के लिए जरूरी है। तो दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई पारदर्शी माध्यम, देखो लेंस क्या होता है? पारदर्शी होता है। हम लोगों ने इसके पहले क्या पढ़ा है? हम लोगों ने इसके पहले दर्पण पढ़ा है। तो दर्पण क्या पारदर्शी होता है? दर्पण पारदर्शी होता है? नहीं, दर्पण पारदर्शी नहीं होता है, है ना, दर्पण पारदर्शी नहीं होता है। देखो यही है दर्पण, तो दर्पण पारदर्शी नहीं है, लेकिन लेंस क्या है? पारदर्शी होता है। तो दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई पारदर्शी माध्यम जिसका एक या दोनों पृष्ठ गोलीय है, लेंस कहलाता है। तो यहाँ देखो ये अलग-अलग प्रकार के यहाँ को लेंस को दिखाया गया है। ये देखो डबल कॉन्वेक्स लेंस है, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, फिर देखो कन्वर्जिंग मेनिस्कस है, फिर डबल कॉन्केव है, ठीक है, प्लेनो कॉन्केव है। तो अलग-अलग प्रकार के लेंस को यहाँ तुम्हें दिखाया गया है। तो समझना ये है हम लोगों को, या फिर बोले कि कौन कौन सा लेंस पढ़ना है, तो दो, दो लेंस पढ़ना है। पहला हो गया डबल कॉन्वेक्स और दूसरा हो गया डबल कॉन्केव लेंस। तो समझो इसको, इसको हम लोग बोलते हैं uttal lens. क्या बोलते हैं? uttal lens. और इसको क्या बोलते हैं? avtal lens. तो देख सकते हो तुम यहाँ दो सरफेस है, एक तो ऐसे सरफेस है और ये ऐसे सरफेस है, दो सरफेस हुआ रहा, और दोनों सरफेस के बारे में बोला जा रहा है कि ये ट्रांसपेरेंट है। कैसा है बच्चों? ट्रांसपेरेंट है। ये देखो इधर भी है और इधर भी, ऐसे यदि उठा हुआ है तो इसको बोलते हैं उत्तल। क्या बोलते हैं? uttal lens. uttal lens में देखोगे इधर भी उठा हुआ है और इधर भी उठा हुआ है, ठीक है। तो इसको बाई कॉन्वेक्स कहेंगे या uttal lens कहेंगे। जबकि देखोगे इधर भी धंसा हुआ है, इधर भी धंसा हुआ है, तो दो सरफेस हुए कि नहीं हुए? दो सरफेस हुए। देखो एक इधर हो गया, एक इधर हो गया, एक इधर हो गया, एक इधर हो गया, तो इसको बोलेंगे अवतल। क्या बोलेंगे? avtal lens. समझ में आ रहा है? तो बताओ ये ट्रांसपेरेंट यानी कि पारदर्शी होगा या नहीं होगा? पारदर्शी होगा। तो यही है तुम्हारा लेंस। इसी में दो के बारे में हम लोगों को पढ़ना चाहिए। देख रहे हो अलग अलग ये लेंस है।
तो ये जो लेंस है बच्चों, इसको वास्तव में हम लोग क्या बोलेंगे, गोलीय लेंस बोलेंगे, ठीक है। क्या बोलते हैं, गोलीय लेंस बोलते हैं, क्योंकि ये गोला का हिस्सा है। देखो यहाँ पर यदि ये बन रहा है इस तरीके से तो दो गोला से ऐसे बनेगा, इसलिए इसको बोलेंगे गोलीय लेंस, ठीक है। तो गोलीय लेंस होगा तो इसका जो है वक्रता केंद्र भी क्या होगा, दो होगा, ठीक है। इसका वक्रता केंद्र क्या होगा, दो होगा। फोकस भी हम लोग क्या बोलेंगे, दो बोलेंगे, इस तरीके से। तो ये हो गया तुम्हारा गोलीय लेंस। अब चलो सबसे पहले हम लोग देखते हैं उत्तल लेंस के बारे में। उत्तल लेंस और avtal lens, यही दो हम लोगों को पढ़ना है गोलीय लेंस में। बाकी ये देख सकते हो बहुत सारे अलग अलग लेंस हैं, इनके बारे में हम लोगों को पढ़ना नहीं है। तो चलो देखते हैं, सबसे पहला है उत्तल लेंस, जिसको हम लोग बोलते हैं कॉन्वेक्स लेंस। वह लेंस जिसके दोनों बाहरी गोलीय पृष्ठों का उभार बाहर की हो उसे उत्तल लेंस कहते हैं। कभी पूछा नहीं जाएगा, लेकिन याद कर लो कि उत्तल लेंस किसे कहते हैं, जिनमें ये उभार बाहर की ओर होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उत्तल लेंस कहते हैं। अब यहां पर एक वर्ड याद करना है, अभिसारी, ठीक है। तो इस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं, क्योंकि अपने से गुजरने वाले प्रकाश किरणों को क्या करता है, अभिसारित करता है। मतलब कि ये क्या कर देता है, एक पॉइंट पे उसको मिला देता है। इसको बोलते हैं इंग्लिश में कन्वर्जिंग लेंस। क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग लेंस। तो देखो जब लेंस से प्रकाश की किरणें इस तरीके से पैरेलल होके गुजरेंगी, समानांतर होके गुजरती है, या बोलेंगे जब लेंस से प्रकाश की किरणें जो अनंत से आ रही हैं प्रकाश की किरणें वो समानांतर इस तरीके से गुजरती हैं, तो बताओ तो ये लेंस है ना, तो ये किरणें दूसरे तरफ जाएंगी या नहीं जाएंगी? जाएंगी, क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है। देखो इधर से टॉर्च मारा, मारा जाएगा तो इधर से लाइट जाएगा या नहीं जाएगा? जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट है, ये पारदर्शी है, ये आईना नहीं है, यह मिरर नहीं है जिसमें इसे मारा तो ये इधर से रिफ्लेक्ट कर गया। समझ में आ रहा है ना? तो ये है तुम्हारा कॉन्वेक्स लेंस, यानी कि उत्तल लेंस। क्या है? उत्तल लेंस। तो उत्तल लेंस में जब ये पैरेलल प्रकाश की किरणें जाएंगी तो एक पॉइंट पर ये मिलती हैं। देखो एक पॉइंट पे क्या हो रहा है, ये मिल रही हैं, मिल रही हैं, ये देखो इस तरीके से। और इस ये जो पॉइंट है इसी को बोलते हैं फोकस। क्या बोलते हैं बच्चों? फोकस। इसी का नाम हो गया फोकस, ठीक है। तो तुमने मिरर तो पढ़ा होगा ना, मिरर पहले पढ़ लो, यानी कि दर्पण पहले पढ़ लो, उसके बाद लेंस को पढ़ना। दर्पण यदि तुमने पढ़ लिया है तो मिरर पढ़ना बहुत मुश्किल नहीं है। तो यहां पर फोकस का परिभाषा भी हम लोग सीख सकते हैं। क्या है परिभाषा? कि जब उत्तल लेंस से जो प्रकाश की किरणें हैं, अनंत से आ रही प्रकाश की समानांतर किरणें गुजरती हैं तो एक पॉइंट पर, एक बिंदु पर मिलती हैं, उससे हम लोग क्या बोलते हैं, उसका मुख्य फोकस या फोकस कहते हैं। समझ में आ गया? अब यहां देखोगे, यहां पर, यहां से यहां तक की दूरी को जो हम लोग यहां ओ लेंगे, यहां से यहां तक की दूरी को हम लोग क्या बोलेंगे, फोकल लेंथ कहेंगे। क्या बोलेंगे इसका, फोकल लेंथ। यानी कि इसको हम लोग बोलते हैं, बोलो क्या बोलेंगे, फोकस दूरी बोलेंगे। तो यहां देखा उत्तल लेंस का फोकस का क्या परिभाषा हुआ, जब प्रकाश की किरणें, कैसी किरणें, तो जब प्रकाश की समानांतर किरणें या फिर अनंत से आ रही प्रकाश की समानांतर किरणें जब उत्तल लेंस से गुजरती हैं तो एक बिंदु पर आकर मिल जाती हैं, एक बिंदु पर आकर मिल जाती हैं, और इससे ही इसका क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं। और तुम तो जानते ही हो यहाँ O से F के बीच के दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस दूरी, और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ। है ना बहुत आसान, ठीक है। तो अब गोलीय लेंस में यहाँ पर अवतल दर्पण को देखो, तो ये है बच्चों अवतल दर्पण, जैसे मैंने तुम्हें बताया था। तो वह लेंस जिसकी दोनों बाहरी गोलीय पृष्ठ अंदर की ओर वक्रित हो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, avtal lens बोलते हैं। देख सकते हो वह लेंस जिसका दोनों पृष्ठीय सतह, ये जो दोनों गोलीय है, गोलीय पृष्ठीय सतह है, वह अंदर की ओर होता है, अंदर की ओर धंसा होता है, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, avtal lens कहेंगे। क्या बोलेंगे, avtal lens कहेंगे। अच्छा, इस लेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, अपसारी लेंस भी कहते हैं। अपसारी मतलब क्या होता है, देखो यहाँ, तो जब इस लेंस से होकर प्रकाश की किरणें गुजरती हैं तो देखो ये क्या कर देता है, उसको अपसारित कर देता है, फैला देता है। फैलाने के कारण इसका नाम क्या हो जाता है, अपसारी लेंस पड़ जाता है। इसका नाम क्या हो गया, अपसारी लेंस पड़ गया। अब बहुत ध्यान से सीखो, यहीं से हम लोगों को इसके फोकस का परिभाषा मिलेगा या फिर फोकल लेंथ यहां भी देखना होगा। तो यहां पर अब प्रश्न आएगा कि कॉन्केव लेंस यानी कि avtal lens के फोकस का परिभाषा लिखें। तो उत्तल लेंस के फोकस का परिभाषा अलग होता है, avtal lens के फोकस का परिभाषा अलग होता है। तो हम लोग ठीक उसी तरीके से बोलेंगे कि जब अनंत से आ रही, अनंत से आ रही जो प्रकाश की किरणें हैं और वे क्या रहेंगी, पैरेलल किरणें रहेंगी, तो कॉन्केव लेंस या avtal lens से गुजरने के बाद वे क्या हो जाती हैं, फैल जाती हैं और लगता है कि किसी एक बिंदु से वह निकलती हुई प्रतीत हो रही है। यदि उनको पीछे की ओर मिलाया जाए तो ऐसा लगता है वो किसी एक बिंदु से निकलते हुए प्रतीत होती हैं।
और उसी बिंदु को इसका क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं या फिर मुख्य फोकस कहते हैं। तो यहाँ तुम देख सकते हो प्रकाश की किरणें जो कि कैसी हैं, समानांतर हैं, जब इस लेंस से गुजर रही हैं तो दूसरे साइड निकल रही हैं, और जब काल्पनिक रूप से इसको पीछे मिलाया जा रहा है तो लग रहा है कि एक बिंदु से निकलती हुई प्रतीत हो रही है। यहाँ देखो, नहीं लग रहा है कि एक बिंदु से ऐसे जा रहा है ये इस तरीके से। तो यही बिंदु जो काल्पनिक रूप से हम लोग बना रहे हैं, इस बिंदु को जहां से निकलती हुई प्रतीत हो रही है, इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस कहते हैं। बस सिंपल सा बात है, यही क्या हो गया, फोकस हो गया। और ठीक इसी तरीके से तुम्हारा यहां से ओ के बीच का दूरी को हम लोग क्या बोलेंगे, फोकस दूरी कहेंगे। तो तुमने यदि क्या पढ़ा है बताओ, मिरर को पढ़ा है, दर्पण को बहुत अच्छे से पढ़ा है, तो तुम्हें यहाँ दिक्कत नहीं हो रहा होगा, कंफर्म मान लो तुम्हें दिक्कत नहीं हो रहा होगा। तो देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हो मुख्य अक्ष के समानांतर ये रेखाएं जा रही हैं, तो अभी क्या हो जा रही हैं, अपसारित हो जा रही हैं। देखो अपसरित या अपसारित जैसे बोलो, अपसारित हो जा रही हैं या फैल जा रही हैं, और लग रहा है कि एक बिंदु से ये आ रही हैं, नहीं लग रहा है कि एक बिंदु से आ रही हैं इस तरीके से। तो यही बिंदु क्या हो गया, इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं या मुख्य फोकस बोलते हैं। समझ गए? अब देखो, तो अब हम लोग यहाँ पर जैसे हम लोगों ने मिरर में पढ़ा था अलग-अलग पॉइंट्स को, वह ऐसे ही हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम लोग मुख्य मुख्य पॉइंट्स को पढ़ लेंगे, यानी कि उससे संबंधित जो यहाँ पर जैसे फोकस हो गया, या ओ क्या होता है, एफ क्या होता है, या फिर वक्रता केंद्र क्या होता है, ये सारा यहाँ पर हम लोग अब पढ़ लेंगे। तो देख सकते हो सबसे पहला क्या है, वक्रता केंद्र, या फिर इसे क्या कहते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर। सभी गोलीय लेंस के प्रत्येक पृष्ठ एक गोलीय गोला के भाग होते हैं। इन गोला के केंद्र को हम लोग क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं। जैसे तुम देख सकते हो यहाँ पर ये जो गोला हो गया, दो गोला हो गया, तो गोला नहीं बनाइए, कोई बात नहीं है, यहाँ पर मैं बना दे रहा हूँ गोला। तो यहाँ देखना, ये एक गोला हो गया और ये दूसरा गोला हो गया। तो इसका जो केंद्र हो गया, इसका जो केंद्र हो गया, इसे ही हम लोग क्या बोलेंगे, वक्रता केंद्र। इसे ही हम लोग क्या बोलेंगे, वक्रता केंद्र। और यहाँ पर जैसे तुमने देखा, यहाँ टू एफ से इसको दिखाएंगे, टू एफ, ये फोकस मैंने बता दिया, फोकस, तो फोकस को एफ से दिखाएंगे, ठीक है। तो फोकस हो गया एफ और यहाँ क्या हो गया टू एफ, और इसका जो मध्य बिंदु इस तरीके से हो रहा है इसको बोलते हैं ओ, ऑप्टिकल सेंटर। तो यहां से यहां के बीच की दूरी हो गई एफ और यहां से यहां के बीच की दूरी क्या हो गई टू एफ। तो टू एफ ही यहां पर क्या हो गया, वक्रता केंद्र हो गया। और तुमको पता ही है कि यहां से यहां जो दूरी होगा उससे यहां से यहां दूरी क्या होगा, बोलो दो गुना होगा। अरे भाई फोकस दूरी, फोकस दूरी फोकस दूरी क्या हो गया, ओ से एफ के बीच की दूरी हो गया। एफ बराबर यदि चार सेंटीमीटर है तो तुम्हारा यहां से यहां यानी कि आर कितना हो जाएगा, आठ सेंटीमीटर हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। यही तो बार बार मैंने पढ़ाया है। और तुमने यदि इसको पढ़ा है, पहले पढ़ लिया है, क्या पहले पढ़ा है, अरे मिरर को पहले पढ़ लिया है तो लेंस में कोई तकलीफ तुमको नहीं होगा, सब चीज एकदम आसानी से समझ में आएगा, एकदम आसानी से सारी चीजों को तुम समझ सकते हो। चलो यहाँ देखते हैं दूसरा, मुख्य अक्ष क्या है, तो बस वैसे ही है। मुख्य अक्ष किसी लेंस के दोनों वक्रता केंद्रों से गुजरने वाला एक काल्पनिक सीधी रेखा है। तो देख सकते हो यहाँ पर यदि वक्रता के वक, यहाँ पर वक्रता केंद्र है तो इससे गुजरने वाला एक काल्पनिक जो रेखा हम लोगों ने खींचा है वही क्या है, मुख्य अक्ष है। समझ में आ रहा है? मुख्य अक्ष मतलब क्या हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस। प्रकाशीय केंद्र यानी कि ऑप्टिकल सेंटर क्या है, तो लेंस का बिंदु, केंद्रीय बिंदु इसकी प्रकाशीय केंद्र कहलाता है। तो देखो ये सारा चीज तुमको याद करना है, ये कभी कभी जरूर एग्जाम में पूछा जाता है कि लेंस का प्रकाशीय बिंदु किसे कहते हैं। तो जो लेंस बनाएंगे उसका जो केंद्रीय बिंदु होगा, सेंट्रल पॉइंट होगा, सेंट्रल पॉइंट होगा, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, ऑप्टिकल सेंटर कहेंगे, प्रकाशीय बिंदु कहेंगे। इसे प्रायः अक्षर ओ से निरूपित करते हैं। तो देखो यहीं पे प्रकाशीय सेंटर क्या हो गया तुम्हारा, ये वाला हो गया प्रकाशीय सेंटर। ये देखो, ये जो मान लो कि ये लेंस है तो इसका जो केंद्र बिंदु है, यानी कि केंद्र बिंदु क्या है, केंद्रीय बिंदु जो बोल रहा है, तो इस तरीके से यदि हम लोग रेखा खींचेंगे तो ये जो मिल रहा है पॉइंट वही इसका केंद्रीय बिंदु हो गया। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑप्टिकल सेंटर, यानी कि ओ से दिखाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे ध्रुव होता है मिरर में, आ, इसी तरीके से यहाँ पर प्रकाशीय केंद्र होता है तुम्हारा लेंस में। अब देखोगे लेंस का प्रकाशीय केंद्र से गुजरने वाली प्रकाश किरण बिना किसी विचलन के निर्गत होती हैं। इस बात को याद कर लो कि लेंस के प्रकाशीय केंद्र से यदि मान लो कि यहाँ पर लेंस का प्रकाशीय केंद्र से कोई इस तरीके से गुजर रहा है, क्या गुजर रहा है, किरण गुजर रहा है, तो उसमें कोई भी विक्षेप नहीं होगा, उसमें कोई भी अपवर्तन नहीं होगा, वह सीधे सीधा क्या हो जाएगा, गुजर जाएगा, बिना किसी विचलन का वह क्या होगा, निर्गत होता है। अब देखो अपर्चर द्वारा किसे कहेंगे, गोलीय लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा का प्रभावी व्यास इसका द्वारा कहलाता है। बड़ा सिंपल सा है, यदि ये वाला जो व्यास है इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, अपर्चर बोलते हैं। जैसे हम लोगों ने मिरर में पढ़ा था ठीक उसी तरीके से यहाँ भी पढ़ लेना है। पतले लेंस ऐसे लेंस जिनका द्वारक इसकी वक्रता त्रिज्या से बहुत छोटा, उसे पतले, उसे क्या बोलेंगे, पतले लेंस कहेंगे। तो ये सब तो ठीक है, ये सब ज्यादा नहीं पढ़ना है। अब देखो मेन क्या है, uttal lens का मुख्य फोकस किसे कहेंगे, uttal lens का मुख्य फोकस किसे कहेंगे, avtal lens का मुख्य फोकस कहेंगे। अभी तो तुरंत बताया था, उत्तल लेंस पर मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश की बहुत सी किरणें आपतित है। ये किरणें लेंस से अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष पर एक बिंदु पर अभिसारित होती हैं। मुख्य अक्ष पर यह बिंदु लेंस का मुख्य फोकस कहलाता है। जैसे मैंने बताया था वैसे ही यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्तल लेंस का मुख्य फोकस क्या है। कितनी बार बता दिया तो तुम्हें याद भी हो गया होगा कि यहाँ मुख्य अक्ष के समानांतर ये जो किरणें जाती हैं वह अपवर्तन के पश्चात या फिर लेंस से गुजरने के बाद पश्चात एक बिंदु पर मिलती हैं। एक बिंदु पर क्या होती हैं? मिलती हैं, और इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस कहते हैं। बस सिंपल सा है। ठीक इसी तरीके से avtal lens का मुख्य फोकस किसे कहते हैं? तो जब प्रकाश की किरणें, कितनी बार मैंने बता दिया कि जब प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर जाती हैं तो लेंस से अपवर्तन के पश्चात वो लगता है कि किसी एक बिंदु से आ रही प्रतीत होती है, वह एक किसी बिंदु से आ रही प्रतीत होती है। देखो ऐसे ऐसे गया ना, ऐसे ऐसे ही जा रहा है तो ये अपसारित हो जा रहा है, इसलिए इसको अपसारी लेंस भी कहते हैं। लेकिन यहाँ यदि पीछे मिलाया जाए इस तरीके से, देखो ऐसे पीछे मिलाया जाए तो एक बिंदु पर ये काल्पनिक रूप से मिलती हुई प्रतीत होती हैं, इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, इसका मुख्य फोकस कहते हैं। ओ से एफ के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। अरे कितने बार पढ़ाऊं, अब तो याद हो गया होगा, समझ में आ रहा है क्या? देख लो कितनी बार पढ़ाया गया है तुम्हें, ठीक है। और फोकस, फोकल लेंथ तुम्हें पता ही है, वही हो गया तुम्हारा आगे का फोकल लेंथ।